सिंपल समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनोरंजन भारती। आज हम चर्चा कर रहे हैं 2019 में क्या होगा। जी हाँ, 2019 के चुनाव में थोड़ा वक्त है, लेकिन अभी भी अभी भी से ही प्रधानमंत्री पद के लिए एक तरफ से चर्चा शुरू हो गई है। सबसे बड़ी बात यह है कि एनडीए या कहें बीजेपी और उसके सहयोगी दलों में तो पीएम पद को लेकर के कोई विवाद नहीं है, कोई चर्चा नहीं है, क्योंकि सबको मालूम है कि एनडीए में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही प्रधानमंत्री होंगे यदि एनडीए सत्ता में आती है, और जैसा कि एनडीए को उम्मीद है कि वो दोबारा सत्ता में आएगी। लेकिन विपक्ष जो है वो भी अपनी एक रणनीति बनाने में लगा हुआ है। विपक्ष जो है उसने भी अपनी एक घेरा घेराबंदी शुरू कर दी है। लेकिन विपक्ष में जैसा हमेशा से होता है कि जब एक सरकार के खिलाफ विपक्ष घेराबंदी होता है तो उसमें सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि उनका नेता कौन होगा, और ये नेता इस बार जो है पहले जो है वो ज्यादा चर्चा में है। और ज्यादा चर्चा में इसलिए है कि पहले भी जब ऐसा होता था तो एक प्रथा है, एक परंपरा है कि विपक्ष में जब चुनाव के बाद जो सबसे बड़ा दल होता है उसका ही प्रधानमंत्री होता है। लेकिन ये कोई नियम नहीं है। हमने इतिहास में देखा है कि 40 दल के सांसदों के दल के नेता भी प्रधानमंत्री हुए हैं, और जो गठबंधन की सरकारें बनी है उसमें भी जो माइनॉरिटी शेयर रखने वाले दल के नेता भी प्रधानमंत्री हुए हैं। लेकिन वैसी सरकारें ज्यादा नहीं चल पाती है, इतिहास इसका गवाह है। अब इस बार भी चर्चा इस बात को लेकर के है कि विपक्ष का नेता कौन हो। कई लोग ये सीधी सीधी बात करते हैं कि चुनाव के बाद जिस दल का सबसे अधिक सांसद होगा नेता उसी का होगा। लेकिन अब यहाँ पे नेता पर लेकर के एक सवाल या निशान कुछ लोग लगाते हैं कि क्या राहुल गांधी को नेता मान लिया जाएगा यदि कांग्रेस सबसे बड़ा दल के रूप में उभरती है? आखिर ये कैसे होगा? क्या ममता बनर्जी तैयार हो जाएँगी? क्या शरद पवार तैयार हो जाएँगे? क्या मायावती तैयार हो जाएँगी? बाकी दल के लोग क्या तैयार होंगे? इसके पीछे कई तर्क दिए जा रहे हैं, और तर्क ये भी है कि राहुल गांधी अब में अब, अब अभी जो है प्रधानमंत्री बनने के लायक उनके पास अनुभव नहीं है, अभी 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 वो कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं। तो ये सारे चीजों पे हम आज चर्चा करेंगे कि विपक्ष की राजनीति जो है क्या रूप ले, लेने वाली है 2019 के चुनाव में, खासकर प्रधानमंत्री पद को लेकर के। सबसे पहले आपको सुनाता हूं कि एक मीटिंग में बेंगलोर में एक इंटरेक्शन था, मतलब बातचीत थी विद्यार्थियों के साथ, उसमें राहुल गांधी से जो है वो वो सवाल पूछा गया था प्रधानमंत्री पद के लिए। तो उस वक्त उन्होंने जो है अब ये कहा था कि उन्हें कोई एतराज नहीं है यदि प्रधानमंत्री पद उनके उनके लिए आता है। यानी उन्होंने कहा कि एक तरह से आप, मैं सरल शब्दों में कहूं तो उन्होंने कहा हाँ जी मैं तैयार हूं प्रधानमंत्री पद के लिए। पहले आपको वो सुनवा देते हैं।
The BJP doesn't stand a chance. The question in my mind is, what does that government look like that has so many different partners? But I'm pretty convinced that Mr. Modi is not going to be the prime minister. I can see it in his face. He knows it.
Will you be the Prime Minister?
Well, that depends. That depends on how well the Congress party does.
No, I'm talking of alliances.
I mean, the Congress party, if it's the biggest uh, party, yes, we will be.
Wish you all the best.
Thank you.
तो राहुल गांधी ने यह साफ करने की कोशिश की कि यदि कांग्रेस पार्टी जो है वो सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरती है गठबंधन में, तो वो प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयार होंगे। अब मामला यह है कि थोड़ी दिनों पहले कांग्रेस वर्किंग कमेटी, जो कांग्रेस की सबसे बड़ी बॉडी है जो कि निर्णय लेती है, कांग्रेस कार्य समिति, उन्होंने एक प्रस्ताव पास किया और उसके बाद उन्होंने कहा कि कांग्रेस के तरफ से तो प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार राहुल गांधी ही होंगे। तो एक तरह से ऐसा लगा कि कांग्रेस जो है वो अपना अपना जो स्टैंड है वो थोड़ा सा टफ करते जा रही है, कठोर होती जा रही है। और उसके बाद ही कांग्रेस पे आरोप लगा कि कांग्रेस जो है वो गठबंधन की सरकार चलाना नहीं चाहती है, गठबंधन जो नहीं करना चाहती है। पुराने एक सीडब्ल्यूसी के रेजोल्यूशन का भी हवाला दिया गया कि जिसमें लिखा गया है कि कांग्रेस को अकेले दम पे चलना चाहिए। लेकिन कुछ दिनों पहले जब कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी एक इनफॉर्मल मीटिंग में थे महिला जर्नलिस्टों के साथ, तो वहां पे जो उन्होंने कहा तो उसमें कुछ चीजें उभर के सामने आई है। और उसमें यह है कि 2019 में पीएम पर कांग्रेस सूत्रों का कहना है कि इस पर अभी उतना ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अभी जो है सारा उद्देश्य जो है विपक्ष का ये होना है कि बीजेपी सरकार को कैसे हटाया जाए। तो ये एक महत्वपूर्ण पॉइंट है। थोड़ा इस इस पॉइंट को देखने के बाद इस जो इंटरेक्शन था महिला जर्नलिस्टों के साथ, वह उसके उसके बाद ऐसा लगा कि कांग्रेस जो है वो अपना रवैया थोड़ा सा बदल रही है। सी कांग्रेस कार्य समिति ने जो कुछ कहा था उससे थोड़ा सा एक कदम राहुल गांधी जो है वो पीछे खींचना चाहते हैं और एक एक जल्दीबाजी या फिर आप ये कहें कि अपने आप को कमिट नहीं करना चाहते हैं कि कांग्रेस का ही पीएम होगा। तो उन्होंने कहा कि सबसे पहले जो है विपक्ष का ध्येय जो है बीजेपी को हटाना है। दूसरा उन्होंने कहा कि कांग्रेस पीएम पर दरवाजे खुले रखे हैं। ये काफी महत्वपूर्ण जो है वो एक तरह से स्टेटमेंट है कि कांग्रेस जो है वो दरवाजे खुले रखे हैं और इसका मतलब है कि कोई भी प्राइम मिनिस्टर हो सकता है, कांग्रेस किसी को भी सपोर्ट कर सकती है बशर्ते कि ऐसा एक कॉम्बिनेशन बने जिससे कि बीजेपी को, को सत्ता में आने से रोका जाए। हाँ, इतना ज, ज, जरूर कहा कि कोई भी पीएम जो है वो कांग्रेस को स्वीकार करेगा लेकिन आरएसएस का ना हो। तो निश्चित रूप से ये एक एक साफ कर दिया कि कोई भी पीएम स्वीकार होगा, आरएसएस बैकग्राउंड का नहीं होना चाहिए। अब जो दूसरी बड़ी बात सामने आई है कि यह है कि दो सौ 2019 से पहले कांग्रेस जीत के लिए आश्वस्त कैसे दिख रही है। यानी जब कांग्रेस उनसे पूछा गया कि भाई आपको कैसे लगता है कि आप जीतेंगे, क्या आपके पास कोई स्ट्रेटेजी है क्या, तो आपको बताऊं ये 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 तस्वीर देखिए, ये तस्वीर जो है शरद पवार जी ने कल ट्वीट किया था और और इसमें ये मीटिंग हुई है शरद पवार और ये मायावती की, और इसमें हम चर्चा जारी रखेंगे। पहले हम आपको बता दें कि जो सूत्रों के मुताबिक जो ये कहा गया कि यूपी बिहार में गठबंधन की तस्वीर जो है वो साफ है एक तरह से। तो यानी राहुल गांधी को लगता है कि दो बड़े राज्य जो, जो है उत्तर प्रदेश और बिहार, जहां पर कि आप कह सकते हैं 80 और 40 सीटें आती हैं, वहां पे करीब जो है वो तस्वीरें साफ है, यानी 120 सीटों पर मामला जो है वो करीब करीब साफ है। यानी वो ये मान के चल रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी का गठबंधन होगा, कांग्रेस भी उस, उसमें उसमें होगी, और बिहार में RJD plus Congress plus Manjhi plus और भी जो छोटे मोटे दल हैं वो उनका एक गठबंधन होगा जो बीजेपी जेडीयू रामविलास पासवान कॉम्बिनेशन को अच्छी फाइट दे सकता है। तो 120 सीटों पर लगता है राहुल गांधी को की तस्वीर काफी साफ है। साथ ही राहुल गांधी ये भी मानते हैं कि 270 से कम सीटें आने पर बीजेपी जो है, मोदी जो है प्राइम मिनिस्टर नहीं बन पाएगी। यानी उनको लगता है कि यदि बहुमत का आंकड़ा बीजेपी अकेले नहीं छूती है तो प्राइम मिनिस्टर जो है बीजेपी का कोई और भी हो सकता है। ये उनके ये उनके विचार है। अपनी पार्टी से समर्थन नहीं मिलेगा प्रधानमंत्री मोदी को, ये भी राहुल गांधी मानते हैं कि शायद उनको समर्थन नहीं देंगे पार्टी के अंदर और किसी और को चुना जाएगा। तीसरी बात उन्होंने कही कि उनके सहयोगी भी लगातार उनका साथ छोड़ने लग रहे हैं। जी हाँ, ये ये बात सही है। सबसे पहले जो है तेलुगु देशम छोड़ के गई है, उन्होंने ही आपने देखा संसद में अविश्वास प्रस्ताव लेके आई है। शिवसेना ने साफ कर दिया है कि वो अगला चुनाव अलग अलग लड़ेंगे। एक तरह से महाराष्ट्र में भी जो है वो एक तरह से विपक्ष के भूमिका में है सरकार में होते हुए भी, और उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने कहा कि वो आरएसएस के लिए अब जो है जगह छोड़ने वाले नहीं हैं। तो ये जो एक चीजें जो राहुल गांधी जो है एक तरह से 2019 की जो तैयारियां हैं उनके सिलसिले में जब उनसे पूछा गया था एक इंटरेक्शन में, तब उन्होंने ये बात कही थी। कुछ प्रतिक्रियाएं जो अलग अलग पार्टियों की है उनसे हम, हम हमने ली है, वो आपको सुनवा देते हैं कि अलग अलग पार्टी के लोग प्रधानमंत्री पद के लिए 219 2019 के विपक्ष के प्रधानमंत्री के बारे में क्या कहते हैं।
कौन प्रधानमंत्री बनेगा और नहीं बनेगा वो तो चुनाव के बाद ही तय होगा। फिर भी राजीव गांधी राहुल गांधी जी ने जो बयान दिया है उसको हम स्वागत करते हैं। लेकिन जो फॉर्मूला हमारे नेत्री सुश्री ममता बनर्जी ने दिया है कि जिस राज्य में जिस पार्टी का ताकत ज्यादा है उनके साथ ही गठबंधन होना चाहिए स्टेट वाइज, तो that is very important.
CWC ये तय किया था कि विपक्ष की जोट जरूर होना चाहिए, यूनिटी ऑफ अपोजिशन जरूर होना चाहिए और राहुल गांधी जी को नरेंद्र मोदी के खिलाफ जो जंग छिड़ी है उसमें राहुल गांधी जी को लीडरशिप देना चाहिए।
पीएम कैंडिडेट कौन हो विपक्ष की तरफ से, ये कल से कैसे तय हो, कब तक तय होना चाहिए?
2004 में ये तय हुआ था क्या? कतई नहीं। ये बाबा अंबेडकर कहते हैं कि डेमोक्रेसी सामूहिकता की चीज है। ये हीरो वर्शिप जो चार वर्षों से हुआ ना, मोदी मोदी मोदी, उसकी वजह से क्या हुआ ना, सामूहिकता के प्रश्न खत्म हो गए। मुझे खुशी है कि सामूहिकता वापस आ रही है।
लगता है कि हम लोगों को 2004 का फार्मूला अपनाना चाहिए। 2004 में अपोजिशन की तरफ से कोई प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट नहीं था और जब रिजल्ट आए, परिणाम आए, तो उसके आधार पर जो सबसे बड़ी पार्टी थी यानी कांग्रेस, तो कांग्रेस को मौका मिला, देश के प्रधानमंत्री का पद उनको मिला और सब पार्टियों ने जो यूपीए के जितने पार्टनर्स थे, जितने गठबंधन में पार्टियां थी, सबों ने उसको स्वीकार किया। तो लोकतंत्र का तकाजा ही है कि जो सबसे बड़ी पार्टी होगी, जाहिर है कि नेतृत्व उसको देना होगा।
तो सिंपल समाचार में हम चर्चा कर रहे हैं 2019 में प्रधानमंत्री पद के लिए कौन कौन आमने सामने होंगे। एनडीए में तो साफ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही अब उनका चेहरा होंगे, लेकिन विपक्ष का चेहरा कौन होगा इस पर लेकर के कुछ जो है सवालिया निशान लगे हैं। सबसे पहले राहुल गांधी ने कहा कि उन्हें कोई एतराज नहीं है यदि कांग्रेस बड़ी पार्टी बन के उभरती है। उसके बाद कांग्रेस कार्य समिति ने कहा कि राहुल ही प्रधानमंत्री बनेंगे। उसके बाद फिर राहुल गांधी ने ये संकेत दिया कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो दूसरे के लिए भी तैयार हैं और इस पर लेकर के विपक्षी दलों को एक साथ जो है काम करने की जरूरत होता। अब सबसे बड़ी बात यह है कि यदि राहुल गांधी नहीं होंगे तो वो कौन सा चेहरा होगा जो जो जिस पर दांव लगाई जा सकती है, जिस पर सारा विपक्ष जो है इकट्ठा हो सकता है, क्योंकि राहुल गांधी को नाम के, के नाम पर लेकर के बहुत सारे विपक्ष के नेता जो है उतने कंफर्टेबल नहीं लगते हैं। उनको लगता है कि अभी राहुल गांधी के पास वक्त है, अभी जो है उनसे सीनियर और भी लीडर्स हैं, विभिन्न दलों में या कांग्रेस में भी हैं तो क्या उनको क्यों इग्नोर किया जाए? तो अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किन चेहरों पर सहमति बन सकती है। सबसे बड़ा पहला चेहरा है मायावती का। आप, आपको याद दिला दूँ कि वो दृश्य आपको याद होगा जब कर्नाटक में कुमारा स्वामी का शपथ ग्रहण होना था, मायावती और सोनिया गांधी साथ साथ दिखी थी और दोनों में काफी अच्छी केमिस्ट्री भी देखने को मिली थी। तो मायावती का चेहरा इसलिए बात की जा रही है इनकी। अभी अभी हमने आपको एक तस्वीर भी दिखाई कि किस तरह से शरद पवार और मायावती के बीच मीटिंग्स भी हुई हैं, कल ही हुई हैं, तो कयास काफी कुछ लगाए जा रहे हैं। एक दलित चेहरा तो है ही और पूरे देश में एक, एक दलित को रिप्रेजेंट करती है। चार बार उत्तर प्रदेश जैसे राज्य की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, ये एक बड़ा प्लस पॉइंट है। प्रशासनिक अनुभव जो है वो काफी है, काफी जो फैसले लेने में सख्त मानी जाती हैं, अफसरों पर जो है काफी इनकी नकेल रहती है। खामियाँ क्या हो सकती है मायावती के लिए कि फिलहाल लोकसभा में इनका कोई भी सांसद नहीं है। उत्तर प्रदेश में पिछले 2014 में इनका सुपड़ा साफ हो गया है। गठबंधन चलाने में कितना कंफर्टेबल होंगी ये कहना मुश्किल है अभी कि मायावती के लिए। सबसे बड़ा सवाल मायावती के लिए ये है कि यहाँ पर कि क्या कांग्रेस एक दलित प्रधानमंत्री बनाएगी। कुछ लोग कहते हैं क्यों नहीं, क्योंकि कांग्रेस ने दलित राष्ट्रपति बनाया, लोकसभा अध्यक्ष बनाया, चीफ जस्टिस बनाया, बहुत कुछ बनाया, अब स्पीकर बनाया, तो अब अब एक दलित प्रधानमंत्री क्यों नहीं। दूसरा नाम जो है ममता बनर्जी का लिया जाता है। ममता बनर्जी के पास जो है उनके बारे में ये कहा जाता है कि बंगाल और आसपास के राज्यों में उनकी मजबूत पकड़ है और ये इसलिए स्वीकार हो सकती है कि पूर्व कांग्रेसी है, लेकिन इनकी खामियाँ क्या हो सकती है, क्या सारे दल ममता बनर्जी को स्वीकार करेंगे। दूसरी बात यह है कि दिल्ली की राजनीति का इनका अनुभव बहुत ज्यादा नहीं है, हालाँकि कुछ दिनों के लिए रेलवे मंत्री भी रह चुकी हैं, उसके पहले भी राज्य मंत्री रह चुकी हैं। सबसे बड़ा सवाल जो है ममता बनर्जी को के लिए है कि क्या गठबंधन को साथ लेकर वो चल पाएँगी, जैसा उनका टेम्परामेंट है, जैसा वो निर्णय लेती हैं। अकेले पश्चिम बंगाल में सरकार चला रही है वो अलग बात है, सेंटर में 12-13 दलों के गठबंधन के साथ वो कैसे चला पाएँगी ये कहना मुश्किल है। तीसरा सबसे बड़ा नाम जो है वो शरद पवार का है और सबसे बड़ा दांव जो है इसी चेहरे पे लगाया जा रहा है। सबसे बड़ी खूबियाँ यह है कि राजनीति का भरपूर अनुभव है, सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री भी बने थे महाराष्ट्र में और उसके बाद जो है काफी लंबा अनुभव रहा है। मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री का लंबा अनुभव है।
पिछले दस साल जो है केंद्रीय मंत्री रहे थे यूपीए सरकार में। जोड़ तोड़ के राजनीति में माहिर हैं, हर एक पार्टी में इनके दोस्त हैं। लेकिन इनकी खामियाँ क्या है? पचहत्तर से ज़्यादा की इनकी उम्र हो चुकी है। महाराष्ट्र में जो है इनकी जो है पार्टी जो है सत्ता से बाहर है, एक छोटी पार्टी के नेता होते हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या प्रधानमंत्री बनने के लिए चुनाव के बाद शरद पवार एनसीपी का कांग्रेस में विलय करेंगे, तब जाके उन, उनको सभी कोई स्वीकार कर लेगा और उनको स्वीकार करने में किसी भी दल को कोई परेशानी नहीं होगी। जहाँ तक मुझे जानकारी है, अकाली दल से लेकर के बीजेडी तक जो है शरद पवार को प्रधानमंत्री के लिए हामी भर सकती है। तो इस चेहरे पर जो है दांव लगाया जा सकता है। सिंपल समाचार में आज इतना ही।